Welcome back to Nisha's Rainbow दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज मैं जो टॉपिक लेकर आई हूँ वो ये है कि जो हमारे खून के रिश्ते हैं, ब्लड रिलेशंस हैं, हम उनके बिना भी नहीं रह सकते और कभी-कभी मुश्किल हो जाता है उनके साथ रहना भी। क्यों होता है इस तरह से? जो चीज़ें मुझे समझ में आती हैं दोस्तों, कुछ चीज़ों का अगर हम ध्यान रख लें तो ये सिचुएशंस कभी नहीं आएंगी। रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना जुड़े और जुड़े गांठ पड़ जाए। सौ प्रतिशत सत्य है दोस्तों। हमें कुछ चीज़ों को मानना पड़ेगा, फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते इन चीज़ों को, क्योंकि जो आपके ब्लड रिलेशन है इनसे आपको तकलीफ जब पहुंचती है तो वो आपको अंदर तक बिल्कुल तोड़ के रख देती है, क्योंकि यही तो हमारी एक्सपेक्टेशंस होती हैं। हम सारी दुनिया से जीत सकते हैं लेकिन अपने परिवार से हार जाते हैं। क्यों? उसका रीज़न है क्योंकि हम उनसे उम्मीद रखते हैं। चलिए पहला पॉइंट ही यही ले लेते हैं, उम्मीद को ही ख़त्म कर देते हैं। ना उपेक्षा करिए और ना अपेक्षा करिए। अपेक्षा इसलिए होती है कि सामने वाले हमें आ, हम किसी के लिए कुछ कर रहे हैं तो एवज में वो हमारे लिए कुछ ना कुछ करेगा। ये वाली चीज़ें जब आ जाती हैं रिश्तों में तो वहीं से रिश्तों में दरार आनी शुरू हो जाती है। हो सकता है सामने वाले की कोई परिस्थिति हो, या हो सकता है वो आपकी चीज़ को समझ ही ना आ रहा हो, तो समझाइए, अपनी बात को समझाइए ज़रूर, लेकिन भाई हमने तो इनके लिए इतना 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 किया और इन्होंने हमारे लिए कुछ भी नहीं किया, तो एक्सपेक्टेशन मत रखिए। अगर आप करने में सक्षम हैं किसी की मदद तो आप करिए, लेकिन बदले में उम्मीद मत रखिए, चाहे वो अपने ब्लड रिलेशन है और चाहे दुनियादारी के कोई भी रिश्ते हैं। आपने जहाँ एक्सपेक्ट कर लिया, जहाँ पे उम्मीद लगा ली, तो उम्मीद तो टूटेगी ना। उपेक्षा भी ना करें, रिश्तों की उपेक्षा ना करें। आपसे बड़े हैं घर में लोग, आपसे छोटे हैं, उनसे जैसा व्यवहार आपको करना चाहिए वैसा ही करिए। आपसे बड़े हैं तो आप उन्हें इज्जत दीजिए, रिस्पेक्ट दीजिए। छोटे हैं तो उन्हें प्यार दीजिए। आपके समान हैं, समान आयु वर्ग के हैं तो उन्हें मित्रवत व्यवहार रखिए। तीसरी चीज़ मैं बोलूँगी कि बहुत खुले दिल से मिलिए, कम से कम अपनों से। वहाँ पे ट्रांसपेरेंसी रखिए। आप क्या सोचते हैं, जो आपकी ज़बान पे रहे वही आपके दिल में होना चाहिए और वही आपके दिमाग में होना चाहिए। ईमानदार बनिए, अपने रिश्तों के प्रति ईमानदार बनिए, ट्रांसपेरेंसी रखिए, सामने वाले को विश्वास दिलाइए कि जो हम बोल रहे हैं वही सही है, इससे अलग जाकर हम कुछ नहीं सोचते आपके लिए। रिश्तों में विश्वास बनाना पड़ेगा, बनाना पड़ता है।
नहीं रहेगा तो आदमी पीठ पीछे कितना भी मजबूत परिवार है, मैंने बहुत मजबूत परिवारों को भी टूटते हुए देखा है, वहाँ पे विश्वास नहीं है, वहाँ ट्रांसपेरेंसी नहीं है। हम किसी के लिए कुछ कर रहे हैं और हमें लग रहा है कि आ, ये तो अलग ही लेवल पे जा रहा है, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। कम से कम अपने ब्लड रिलेशन में तो नहीं होना चाहिए। और कोशिश करें कि बाहर भी फेयर रहें। आपका अगर नेचर बन गया है ये कि हर चीज़ में आप ट्रांसपेरेंट हैं, आपके जो अंदर है वही बाहर है, वो चीज़ आप दिखा सकते हैं, तो ज़रूर इस चीज़ को शो करिए। कभी-कभी बाहर के समाज में, दुनिया में आदमी को मुखौटा लगाने की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन अपनों के बीच में कभी ज़रूरत नहीं। जो आपके अपने हैं वो कभी आपको मुखौटे के साथ एक्सेप्ट नहीं करेंगे। एक चीज़ होती है दोस्तों, हम अपनी कही हुई बड़ी-बड़ी बातें तो भूल जाते हैं और सामने वाले की छोटी से छोटी बात हमें याद रह जाती है जो हमें बड़ा दर्द पहुंचाती, भाई इन्होंने तो इस सिचुएशन में मुझे ऐसे बोला था। तो दोनों ही चीज़ें याद रखिए। अगर आपने भी कभी किसी का दिल दुखाया है, वो चीज़ याद रखिए। शब्दों को हमेशा तोल मोल कर बोलिए। शब्द वो तीर हैं जो किसी तीर से ज़्यादा गहरे लगते हैं, ऐसा दिल में चुभते हैं, और ख़ासकर अपनों के शब्द ऐसे जाके दिल में जज्ब होते हैं कि ना तो कहते बनता है, ना तो सुनते बनता है, ना किसी को बोलते बनता है। दूसरी चीज़ है, दूसरों से जाकर के बुराई मत करिए। आपके जो भी रिलेशन है, आपके जो भी इश्यूज हैं, उनको आप आमने सामने बैठ करके सॉल्व करें। दूसरों से जाकर के गाना कि भाई वो तो ऐसे निकले, हमने तो उन्हें ऐसे सोचा था, हम तो वो तो ऐसे निकले, ये वाली बातें नहीं करनी चाहिए। क्योंकि कहीं से भी दुनिया गोल है ना, सराउंडिंग में चीज़ें घूमती रहती हैं, जो भी आपके शब्द निकले वो आप तक या सामने वाले तक ज़रूर पहुंचते हैं घूम के। इसलिए शब्दों पे हमेशा नियंत्रण रखें। ज़्यादा अच्छा है, बहुत गुस्सा आ रहा है तो चुप हो जाए। कुछ भी बोलने से पहले दो बार तोल लें, मोल लें कि ये शब्द जो हम बोलने जा रहे हैं, शब्दों का प्रयोग हम इसीलिए करते हैं कि हम सामने वाले को हर्ट कर सकें, लेकिन वो रिश्ता हमारे लिए ज़रूरी है या वो बात ज़रूरी है, ये हमें तय करना पड़ेगा। सामने वाले को हम किस हद तक हर्ट कर सकते हैं, उसको हर्ट करके हम सुकून में रह पाएंगे क्या? इन सब चीज़ों का पूरा मूल विचार कर लेना चाहिए। और जितना भी हो रिश्तों में लेन देन, जो कहते हैं नहीं कि लेन देन बना रहना चाहिए, नहीं, लेन देन में भी फिर एक्सपेक्टेशन जगती है, जो कि आपको हमेशा घायल करेगी, हमेशा चोटिल करेगी। ज़रूरी नहीं है कि आदमी आपके एक्सपेक्टेशन पे खरा उतरे, जिससे भी आप उम्मीद कर रहे हैं। भाई हमने किसी से कहा कि भाई हमारा ये काम है, करवा दो, बैंक का है या बच्चे का एडमिशन है, ये करवा दो, नहीं करवा पाया तो हम हर्ट हो जाते हैं। दूसरी चीज़ है कि हमें अपने ईगो को इतना छोटा भी नहीं रखना है कि जो कोई आए उसको हर्ट करके चला जाए। और थोड़ा सा अपने आप को मैच्योर रखना पड़ेगा। अपने विवाद में दो लोगों का, तीन लोगों का, चार लोगों का, जिनका भी विवाद है आपस में, उनको तीसरा पक्ष नहीं लाना चाहिए कभी भी, चाहे वो आपके पेरेंट्स हों या आपके भाई बहन हों, किसी को भी आप बीच में ले आने से जो उनसे रिश्ते हैं वो भी ख़राब हो जाएंगे। इसलिए अपने मैच्योरिटी लेवल को बढ़ाइए और बातें करके बातों को ख़त्म करिए। देखिए होता क्या है, बोलने को हम किसी को हर्ट करने के लिए बहुत बड़ी बड़ी बातें बोल जाते हैं, बहुत चीज़ें ऐसी बोल जाते हैं जो शब्द शायद हम नहीं भी बोलना चाहेंगे, वो चीज़ें बोल जाएंगे। लेकिन होता क्या है, रिश्ता तो तब भी कभी ना कभी जा कर के एक सामान्य लेवल पे आ जाएगा, मिलेंगे जुलेंगे हंसेंगे बोलेंगे, लेकिन जो आत्मीयता है, जो मधुरता है, वो ख़त्म हो जाती है अंदर से। वो रिलेशन को आप फिर वापस कभी नहीं दे पाएंगे। इसलिए इस चीज़ का बहुत ध्यान रखिए दोस्तों, कितने भी गुस्से में हो अपशब्द नहीं निकलने चाहिए, किसी को अननेसेसरी का प्रोवोक नहीं करना चाहिए कि हम लड़ रहे हैं वो भी लड़े सामने से, नहीं, समझदारी दिखानी चाहिए। अगला पॉइंट है मेरा कि विश्वास, जो विश्वास कहा जाता है, विश्वास एक्चुअल में बहुत बड़ा शब्द है, बहुत ब्रॉड है। ना हम सब पे विश्वास कर पाते हैं, ना कोई हम पे विश्वास कर पाता है। तो विश्वास को एक बार ना करके देखिए, आप सामने वाले पे विश्वास करके देखेंगे, वो भी आप पे उतना ही भरोसा करेगा, उतना ही विश्वास करेगा, और तब आप एक दूसरे को ज़्यादा अच्छे से खुले मन से समझ पाएंगे। तो समझिए, ये जीवन एक बार मिला है, इसके बाद पता नहीं कौन सा जीवन मिले, मिले भी ना मिले। तो अपने रिश्तों को सहेज लीजिए, जो आपके जीवन का आधार है उनको चोट नहीं पहुंचाना चाहिए, उन्हें तकलीफ नहीं देना चाहिए। और हाँ, ये भी है कि ऐसा भी नहीं कि सामने वाला आपको चोट पहुंचाते जा रहा है और आप चुपचाप बैठे हुए कि हम रिश्ते निभा रहे हैं। नहीं, रिश्ते ऐसे नहीं निभते। सामने वाले को ये जरूर बता दीजिए कि आपने हमें चोट पहुंचाई है, बिल्कुल साफ शब्दों में।
उन्हें बुरा ना लगे, सॉफ्टली स्पोकन आप, आप आराम से बता दीजिए कि भैया तुम्हारी इस बात ने मुझे हर्ट किया है। सामने वाला भी अलर्ट हो जाएगा आगे से ऐसी बातें आपको बोलने के लिए। एक बार इशारा करना ज़रूरी है, बताना ज़रूरी है कि आप अपनी मर्यादा में रहें, आपको कोई हक नहीं है इस बाउंड्री लाइन को क्रॉस करने का। सबकी अपनी अपनी लक्ष्मण रेखा है और उस रेखा को पार करने का हक किसी दूसरे को नहीं है। ट्रांसपेरेंसी रखिए अपने रिश्तों में। आप किसी के लिए कुछ करते हैं, अच्छी बात है, दुराव छुपाव मत रखिए ना। किसी ने क्या किया नहीं किया, आप उस लेवल का कर पाते हैं या नहीं कर पाते, डजेंट मैटर, ये बिल्कुल भी मायने नहीं रखता। मायने ये रखता है आपकी फीलिंग्स एक दूसरे के प्रति क्या है। ऐसा तो नहीं है कि आप आ, सामने वाला आपके लिए बहुत अच्छा सोच के करते जा रहा है और आपके मन में उसका अरे ये तो ऐसे ही है, ये चीज़ नहीं होना चाहिए। जहाँ पे आपने रिश्तों को फॉर ग्रांटेड ले लिया वहीं पे समस्याएं शुरू हो जाएंगी। ऐसे में जो पेरेंट्स होते हैं, पेरेंट्स का रोल और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। उन्हें कभी भी एक एक पक्ष को बैठ के नहीं सुनना चाहिए, उन्हें सामने बिठा के अपने बच्चों को फिर उनसे बात करनी चाहिए। देखिए, जो शुतुरमुर्ग होता है ना, वो रेत में सर गड़ा के बैठ जाता है कि अब तो तूफान आया, मैं बच गया, लेकिन तूफान तो आता ही है, क्या वो बचता है? नहीं। तो समस्या को देख करके समाधान ढूंढिए उसका। केवल सर रेत में घुसा लेने से आप उस सिचुएशन को अवॉइड नहीं कर सकते। कितने दिन अवॉइड करेंगे? ये चीज़ है। एक दूसरे के सुख दुख में साथ रहिए। बाहरी दुनिया से आप मदद मांगेंगे, कुछ भी मांगेंगे, उससे अच्छा है कि आप अपनों से बात करें। जब आपसे कोई राय मांगता है तभी आप दीजिए। अननेसेसरी के किसी के भी पचड़े में पड़ करके अपनी बात की वैल्यू भी खोना होता है और उनकी निगाहों में आप गिर भी जाते हैं, आप अपना वैल्यू खो देते हैं, आप अपना जो आपने जगह बड़ी मेहनत से बनाई है। इस तरह की सिचुएशन कभी आती है फैमिलीज में तो विवाद में मत पड़िए। फैमिली में क्या होता है, बहुत छोटी छोटी बातें होती हैं। उसने हमें ये क्यों नहीं बताया, इसने हमें ये क्यों नहीं बताया, इसने ये नई चीज़ ली तो हमसे क्यों नहीं शेयर किया, हमें दूसरों से क्यों पता चल रही है, ये वहाँ गया तो हमें क्यों नहीं बताया। कोई किसी के घर में कोई खुशी है, कोई ओकेज़न है, कुछ सेलिब्रेशन है तो वो मना रहा है और उसने हमें नहीं बताया। कोई तकलीफ़ में है, कोई हॉस्पिटलाइज्ड है, कोई चोट लगी हुई है, कोई दिक्कत है, उसने हमें नहीं बताया। ये छोटी छोटी बातें हैं। जानते हैं, अपने ब्लड रिलेशन में बहुत बड़ी बड़ी बातें नहीं होती हैं, तलवारें नहीं खिंचती हैं, बहुत छोटी छोटी बातें होती हैं जो हर्ट कर जाती हैं इंसान को।
इसलिए ज़रूरी है कि उन छोटी छोटी बातों को ना छोटी छोटी ही रहन दें, उनको बहुत बड़ा विकराल ना बनाएं। थोड़ी सी समझदारी की ज़रूरत है और थोड़ी सी पहल करने की ज़रूरत है। पहले तू बड़ा या मैं बड़ा, तो जो बड़ा है वो तो ही वही बड़ा रहेगा ना। तो इसलिए रिश्तों को सहेजिए, क्योंकि आप दुनिया से लड़ सकते हैं। फैमिली इज स्ट्रेंथ. परिवार आपका बहुत बड़ा सपोर्ट सिस्टम होता है, बहुत बड़ा सपोर्ट सिस्टम। आप अगर आपके साथ आपका परिवार खड़ा है किसी भी सिचुएशन में, आपकी खुशी में है, आपके दुख में है, आपका परिवार खड़ा है, तो आप फिर से एक बार उठ के खड़े हो सकते हैं। आपका सेलिब्रेशन सातवें आसमान पे चला जाता है। लेकिन जहां आपका परिवार आपके साथ नहीं है तो फिर पूरी दुनिया एक तरफ हो जाए, कितना भी बड़ा आपके लिए चीयर अप हो, आप कितने भी बड़े लीजेंड बन जाएं, मायने नहीं रखता, आप अंदर से फिर भी अकेले रहेंगे। तो दोस्तों, मेरी ये बातें आपको पसंद आई हों तो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में आकर के। मेरे दिल की ये बातें थीं तो मुझे साझा करनी थी आपके साथ। मिलती हूँ फिर अगले वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।